नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ श्याम सुंदर और आप देख रहे हैं Main Bhi Bharat. सबसे पहले आप सभी को नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। पिछले कई सालों से जब भी Main Bhi Bharat की टीम आदिवासी इलाकों में जाती है तो हम वहां के हाट बाजार में ज़रूर जाते हैं। इसके अलावा ट्राइबल किचन में हमने आदिवासी परिवारों के साथ न जाने कितने तरीके के खाने खाए हैं, बनाए हैं और आपको उन खानों का स्वाद भी बताया है। इसी दौरान अक्सर हमने महुआ का स्वाद भी चखा है। जंगल से महुआ जमा करते हुए लोगों को भी देखा है। पिछले करीब सात साल में कई बार मैंने अपने प्रोग्राम्स में ये कहा है कि महुआ को भी गोवा की फैनी या फिर केरल की टोडी की तरह ही मान्यता और सम्मान मिलना ही चाहिए। तो आज हम महुआ के बढ़ते बाजार, व्यावसायिक कंपटीशन, ट्राइबल नॉलेज यानी आदिवासियों के ज्ञान या हुनर और कानूनी दाव पेंचों की बात करेंगे। भारत के कम से कम तेरह राज्यों में महुआ मिलता है और औसतन पांच लाख टन महुआ का उत्पादन हर साल होता है। शराब के उद्योग से जुड़े एक्सपर्ट अब कहते हैं कि अगर इस महुआ को अंतर्राष्ट्रीय बाजार में पहुंचाया जा सके तो यह व्यापार लगभग ढाई हजार करोड़ रुपए सालाना का हो सकता है। जब महुआ का इतना बड़ा घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय बाजार मौजूद है तो फिर सरकार ने इस बारे में कभी कोई नीति क्यों नहीं बनाई? क्या कारण है कि महुआ की शराब के बारे में कोई खुलकर कुछ नहीं बोलता है, बल्कि महुआ को लगातार बदनाम किया गया है? क्या महुआ के बारे में देश में सोच बदल रही है? और महुआ शराब के उत्पादन से जुड़े कानूनी दांव पेच या खतरे क्या हो सकते हैं? आइए सिलसिलेवार समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले समझते हैं कि महुआ के खिलाफ ऐतिहासिक तौर पर साजिश कैसे होती रही। जी हां, महुआ से बनाई जाने वाली शराब के खिलाफ इसको साजिश ही कहा जाएगा। इस साजिश के आप दो पहलू देख सकते हैं, आर्थिक और सामाजिक। अंग्रेजों ने साल अठारह सौ बानवे में महुआ को बैन करने के लिए कानून पास किया। इस कानून के तहत महुआ के फूल जमा करने और बेचने पर पाबंदी लगा दी गई। महुआ आदिवासी संस्कृति का हिस्सा है और न जाने कब से है। आदिवासी संस्कृति में देवी देवताओं और पुरखों को महुआ की शराब अनिवार्य रूप से चढ़ाई जाती है। अंग्रेजों ने इस कानून को लाकर देश के लगभग हर आदिवासी परिवार को अपराधी की श्रेणी में रख दिया था, क्योंकि शायद ही कोई आदिवासी परिवार था जहां महुआ की शराब घर पर नहीं बनाई जाती थी।
उस समय के भारत का पढ़ा लिखा तबका यानी भद्रलोक भी महुआ को हिकारत की नज़र से देखता था। उनके इस रवैये का कारण तो सीधा सीधा था कि वे आदिवासियों को अपने से कमतर मानते थे। ज़ाहिर है, आदिवासियों की महुआ को सम्मान ये वर्ग कैसे दे सकता था। अंग्रेज़ों का कानून और पढ़े लिखे भारतीयों की नैतिकता और श्रेष्ठता के बोध ने महुआ की शराब को अपराध और बदनामी का एक कारण बना दिया। ज़ाहिर है इन हालातों में महुआ की शराब के कॉमर्शियल उत्पादन का तो सवाल ही पैदा नहीं होता था। लेकिन जैसा हमने पहले ही कहा कि महुआ आदिवासी संस्कृति का एक अहम हिस्सा है और अंग्रेज़ी शासन के बैन और खुद को भद्र बताने वाले समाज की हिकारत के बावजूद आदिवासी महुआ बनाते रहे। इतिहास गवाह है कि जब भी अंग्रेज़ों ने आदिवासियों पर कोई कानून थोपने की कोशिश की, उन कोशिशों को आदिवासियों ने कभी भी कामयाब नहीं होने दिया। लेकिन अफसोस की बात यह है कि भारत की आज़ादी के बाद भी महुआ के साथ नाइंसाफी होती रही। इसकी एक वजह तो यह थी कि आज़ाद भारत में शराब के सेवन को नैतिकता के चश्मे से ही देखा गया। शायद इसीलिए शराबबंदी को संविधान के डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में जगह मिली। लेकिन साल 2020 में महुआ से बनी शराब के प्रति कुछ पूर्वाग्रह टूटते हुए नज़र आए। जनजातीय कार्य मंत्रालय ने महुआ से बनी शराब के उत्पादन और बिक्री से जुड़ा हुआ एक बड़ा फैसला लिया। इस सिलसिले में ट्राइफेड और आईआईटी दिल्ली के बीच एक बड़ा समझौता हुआ। और मध्य प्रदेश सरकार ने भी एमपी एक्साइज एक्ट 1915 में बदलाव किया। महाराष्ट्र ने भी महुआ के फूल जमा करने और बेचने पर लगी रोक को हटाने के लिए सन 1950 में बने कानून में बदलाव कर दिया। यानी कई राज्यों ने धीरे धीरे महुआ के उत्पादन का रास्ता साफ़ किया। लेकिन अभी भी महुआ को देसी शराब की श्रेणी में रखा गया है, इसलिए महुआ की शराब अभी भी कुछ राज्यों में ही उसकी बिक्री होती है, पूरे देश में महुआ नहीं मिलती है। आज भी राज्य सरकारें महुआ से बनी शराब को हेरिटेज वाइन के तौर पर नहीं देखती हैं, जबकि आदिवासी सदियों से इस शराब को पारंपरिक तरीके से बनाते रहे हैं। महुआ शराब के मामले में एक बड़ी खबर तब बनी जब फ्रांस की एक कंपनी ने महुआ का उत्पादन शुरू कर दिया। 2021 में छत्तीसगढ़ से सूखा हुआ महुआ फ्रांस निर्यात होना शुरू हुआ।
तो फिर ये हुआ कि मैंने ये
यहाँ पर महुआ से जो शराब बनाई जा रही है उसका नाम महा रखा गया है।
बीस I decided के समथिंग ऑन
उसके साथ ही पहली धार भी जोड़ा गया है।
तो ट्वेंटी मैंने शुरू किया लास्ट जुलाई
जो महुआ पीते हैं उन्हें पता है कि पहली धार की महुआ प्योर होती है और उसकी बहुत सुंदर खुशबू मिलती है।
ये पूरा
यह शराब भारत में तीन हज़ार से कुछ ज़्यादा रुपए खर्च करके ऑनलाइन मंगाई जा सकती है। शराब के उत्पादन की दुनिया में महुआ की ये बेशक एक बड़ी एंट्री है, लेकिन अब इस मामले में एक बड़ी चिंता भी सामने आ रही है। चिंता यह है कि महुआ को अभी तक GI tag नहीं दिया गया है। GI tag किसी भी उत्पाद की उत्पत्ति के स्थान को इंगित करता है, यानी कि GI tag मिलने का मतलब यह होगा कि महुआ की शराब बेशक फ्रांस में बने या फिर दुनिया के किसी और देश में, लेकिन दुनिया के लोग ये जान सकेंगे कि महुआ से शराब भारत के आदिवासी इलाकों में बननी शुरू हुई। इसके साथ ही यह intellectual property से जुड़े कानून का भी मामला हो सकता है, क्योंकि अंततः भारत के आदिवासी सालों साल से महुआ से शराब बना रहे हैं, इसलिए उसके इस योगदान को सम्मान मिलना चाहिए। हाल ही में इस चिंता से जुड़ा एक लेख मशहूर पत्रिका ईपीडब्ल्यू में भी छपा है। अंत में ये कहते हुए आपसे विदा लेता हूँ कि मैं जब महुआ की वकालत करता हूँ तो मैं शराब के सेवन को बढ़ावा देने का इरादा नहीं रखता हूँ, लेकिन जब सारी दुनिया के ब्रांड भारत के बाजार में बिक सकते हैं तो फिर महुआ क्यों नहीं। बहुत बहुत शुक्रिया।